सर्धार वलभाई पटेल स्पूर्ति तो भारत अभृधिपतम लो दूसक पोतों न नारो प्रधानी नरेंद्र मोधी आत्मनी भर भारत दिसगा चेस्तों न प्रहित नालकू सर्धार पटेल स्पूर्ति नार एक ता दिवस संदर भंगा गुजरत लोनी स्टैच्यू आफ यूनिटी वर्ध जर्गिन कारेकर्ममलो प्रधानी वर्च वलगा प्रसंगिन चार्व एक भारत कोसम सर्धार पटेल चीसिना कृष्णि को नियाड है हमें सर्दार साब की एक बात अवश्य याद रखने चाहिए सर्दार सामने कहां था by common endeavor we can raise the country to a new greatness while a lack of unity will expose us to phrase calamities एकता की कमी जहां नए संकट लाती है सबका सामुहिक प्रयास देश को नई उंचाई पर लेकर जाता है आज़ाद भारत के निर्माण में सबका प्रयास जितना तब प्रसंगिक था उससे कहीं अधीक आज़ादी के इस अम्रित काल में होने वाला है आज़ादी का ये अम्रित काल विकास की अभूत पुर्व गती का है कठील लक्षों को हासिल करने का है ये अम्रित काल सरदार साहाप के सपनों के भारत के नवनिर्माण का है स्वाथंत्रियम अनंतरम सर्धार वल्ल भाय पटेलनों निर्लक्षम चेसर अरन्नारू केंद्रहों मंतरी अमिच्छा आयन सेवलकु अथिन्नत पुरुसकारालू इच्चे प्रायत्नम कूडा चेयलेदू अन्ते कादू आयननों चरित्र पूर्तिगा विस्मरिंचे प्रायत्नालू जरगाय अन्नारू तामू अधिकारम लोकी बच्चिन तरवाता पटेल सेवलनों विश्वम अन्तास मरिंच कुनेला अथ्यन्त पेद्दवि ग्रहम एरपाट्चे सामन्नारू अमिच्छा सरदार साब ने जीस प्रकार से आजादी के बाद भारत को एक करने का काम किया मगर दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि सरदार साब को भूलाने का प्रयास कि जा गया आजादी के बाद उनके योगदान को उचित सन्मान उनके योगदान को उचित स्थान कभी नहीं मिला मगर ना उनको भारत रत्न दिया गया ना उनको उचित सन्मान दिया गया मगर कहते हैं कि सुर्य को कितनी देर बादल ढग कर रख सकता है परिस्तित्या बडली देश बडला आज सरदार साब को भारत रतन भी मिला है और विश्व की सबसे उन्ची प्रतिमा सरदार साब की हम सब की नजर के सामने हैं इस ट्रेच्ची ओप इनिटी पूरी दुनिया को संदेश है कि भारत की एक्ता को कोल तोड नहीं सकता